दोस्तो अब तक आपने सुना तीन मित्र राहूल सैंडी और हिमानशू चोरीची पे केरिबियन आइलेंड का ट्रिप लैन करते हैं मगर उनका बलेन एफरीका महादीब के उपर अपना संतुलन खो बैठता है और क्रेश हो जाता है भागेवस उस क्रेश में यही तीन मित्र ही बच पाते हैं मगर जमीन पर उन्होंने जो भी देखा वह अचम्बित कर देने वाला था उन्होंने देखा कि दुनिया से सारे इंसान पसू पक्षी जानुवर केड़े मकोड़े गायब हो जगे हैं तब उनका सामना किसी इलेट्रो मैगनेटिक पदार्थ से होता है जो उन्हें निगल जाता है और पूरी दुनिया से इंसानों का वजूद खत्म हो जाता है अब आगे दुनिया खत्म होने के कुछ महीने बाद लॉंग गेर बिन सवालबार्ड नॉर्वे ग्लोबल सीड वॉल्ट के अंदर महज 105 लोगों को ही बचाया जा सका जिसमें ज्यादतर उस वॉल्ट में काम करने वाले कर्मचारी थे जो अलग-अलग देशों से तालुग रखते थे कुछ सैनिक आसपास मौजूद नागरिक और उस स्वीड वॉल्ट के अधिकारी डॉक्टर अभिलाश चिनहा भी मौजूद थे लोगों में देशत थी, दुनिया की तबाही को दो महीने होने को आये थे मगर अंदर मौजूद व्यक्तियों में किसी को भी यह पता नहीं था कि बाहर क्या हो रहा है तब ही वहां मौजूद कुछ नागरिक बाहर जाने की जिद करने लगे सैनिक उने समझाने का पूरा प्रयास कर रहे थे अब बाहर कोई भी इंसान नहीं बचा है मगर उन्हें देख बाकी लोग भी विरोध पर उतराए हलाकि कुछ लोग डरे सह में कोने में ही बैठे रहे हलाथ हाँच से निकलता देख डॉक्टर अभिलाश ने वहां मौझूद सारे विक्तियों को संबोधित करते हुए कहा देखिए हम सभी दुनिया के वह भागिशाली लोगों में से हैं जो इस आग्यात आपदा से बच्चे हुए हैं जब भी आप इस सीड वॉल्ट के अंदर हैं बिलकुल सुरक्षित हैं यह जगह ऐसी ही अपातकाल स्थिदी के लिए बनाई गई है आप लोग इस दुनिया में यदि कहीं सुरक्षित हैं तो यहीं हैं बाहर की जिद छोड़ दीजिए हमें भी पता नहीं बाहर कौन सा खत्रा हो सकता है अभिलाश की बात सुन सभी सांत हो गए तभी एक फ्रेंच नागरिक ने पूछा अखिर हम यहां कब तक रहेंगे अखिर इंसानों को कौन खा गया डॉक्टर ने बताया देखिए बाहर क्या है किसी को कुछ नहीं पता मगर कोई परग्रही भी हो सकते हैं या कोई महामारी हमें कुछ नहीं पता बस इतना पता है कि कोई भी इंसान अब शेष नहीं रह गया है तभी बाहर से वॉल्ट की दर्वाजा पीटने की आवाजाई सभी बहुचक के रह गए वॉल्ट खोलने का आदेश किसी को नहीं था डॉक्टर दॉड कर सेसी टीवी फुटेज के समी पाए मगर बाहर लगा हुआ कैमरा निश्क्री हो चुका था आखिर बाहर कौँ हो सकता है क्योंकि किसी भी इंसान के होने की संभावना बेहत कम थी सभी के मन में यह सवाल तैर रहे थी बाहर से कोई भी आवाज अंदर नहीं आ सकती थी सभी डरे हुए थे कोई परग रही जी हो भी हो सकता है लेकिन तब ही वह गेट पीटने की आवाजा और तीफर हो गई और मानो किसी बेहत प्रजलित गाने के सुर में बदल गई अंदर मौजूद लोग समझ गए कि बाहर मौजूद कोई इसी दुनिया का ही वेक्ती है तुरंट गेट को खुला गया बाहर दो वेक्ती किसी तरह का सूट पहने हुए खड़े थे वह अंदर आए सैनिक बंदूगतान तयार थे उन वेक्तियों को देख लोग डरे हुए थे वे दो वेक्ती चार-चार फुट के तकरीब अनुचाई के थे ये जरूर कोई परग रही है इसे मार दो लोगों में से आवाज आई नहीं ये कोई बच्चे हैं इन्हें मत मारना किसी और ने कहा वेदो वेक्ती जैसे ही अपना हेलमेट निकालने लगे सभी के मुँख खुले हुए थे मगर जैसे ही उन्होंने वे हलमेट और सूट उतारा वेदो ब़ॉने वेक्ती मालूम हुए जो भूख और प्यास से हाफ रह थे उन्हें खिलाय पिलाय गया तो उनमें कुछ जान में जान आई एक के बाद एक उन पर कई सवाल दागे गए तुम लोग कौन हो बाहर क्या हो रहा है तुम लोग कैसे बज़ गए इत्यादी उन्होंने बताया कि दुनिया के सभी वेक्ती सुरच्चित है सभी हैरान थे क्या मतलब उन बोनों में से एक निकाहा बाहर जो भी इलेक्ट्रो मेंगनेटिक होल्स हैं वह एक कमजूर वार्म होल्स हैं जो की एक पोर्टल की भाति काम करते हैं किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था वह क्या बोल रहे हैं वह ध्यान से यह सारी बाते सुन रहे थे साब साब बताओ एक व्यक्ती ने सब रखो कर कहा बोनों ने कहा देखिए वह इलेट्रो मैगनेटिक वेब्स जिस किसी को भी निगलता है वह आज से पचास वर्स बाद की दुनिया में चला जाता है सभी के मों खुले थे जी हाँ आपने सही सुना है यह सारे इलेट्रो मैगनेटिक होल्स एक तरह के गिलिच हैं जो पूरी दुनिया में अनियंत्रित भ्रमन कर रहे हैं कुछ नए खोल रहे हैं तो कुछ पुराने बंद हो रहे हैं सभी भौचक के हो उन दूनों बहुनों की बाते सुन रहे थे तुम्हें यह सारी बाते कैसे पता वहां मौजूद एक खटे कटे कर बंचारी ने आगया कर वुचा वह दूनों एक दूसरी की तरफ देख रहे थे डॉक्टर अभिलास ने सवाल पना दोराया अरे तुम दूनों चुप क्यों हो जवाब दो आखिर यह सारी बाते तुम्हें ही कैसे पता है वह दूनों बाउने जिजग रहे थे उन्होंने जुझला कर कहा यह सब हमारी वज़य से हुआ है यह सुन वहां मौजूद सभी लोग सन्न थे तो दोस्तों आखिर वह दो बाउने कौन है क्या दुनिया की जो भी हालत है यह उन्हीं के कारण हुई है क्या सारी दुनिया के लोग आज से 50 वर्स पार की दुनिया में ट्रांसफर हो गए है और अगर ऐसा है तो उस दुनिया की हालत क्या हो रही होगी जानेंगे दोस्तों आगे की कहानी में देखते रहिए सुनते रहिए अगर कहानियां पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलीगा मिलता हूँ आगे की कहानी लेकर तब तक के लिए शुक्रिया